प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आप और नेवर मिस अनादर अपडेट क्या करेंगे ऐसे समय पर आदर को या एप ढूंडेंगे या जैसे लाइक आप वगएर आते हैं उनकी शरण में जाएंगे तो यहाँ पर एक बड़ी समस्य आ रही है लेकिन अगर आप भी टिक टॉक बनाते हैं अगर आप भी के अंदर भी कुछ क्रेटिविटी है इस चीज क्या है और आखिर क्यों 15 सेकेंड की ही वीडियो बनाते थे ये लोग और इसके अंदर आपका क्या फ्यूचर है जो आप अपने समय लगाते हैं उसको कैसे कैश करा सकते हैं ये भी मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो हमारे चनल को सब्सक्राइब कर द आपको पता होनी चाहिए और आपको नहीं चल पाती है तो इस वीडियो के अंतरगत आपको सारी चीजे वो मिलेंगी चले दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि यो है TikTok हो गया है बंद जो TikTok के creators हे उनके लिए क्या पेटर आप्शन हो सकता है आगे के लिए क्या वो इसी तरीकी का कोई और एप ढूंड़े जो कि आगे चलने के बाद वो भी बंद हो जाए या TikTok जैसी जो भी इस तरह का एप बनाती है उनको restrictions लगाना चाहिए कुछ अपनी guidelines decide करनी चाहिए यह सब बाते अलग हैं लेकिन हम कुछ चीजों पर हमारा जोर नहीं चलता है जैसे की TikTok की जो company है like happy company हम उनको अपनी सला तो दे सकते हैं लेकिन उनसे अपनी बात मनवा नहीं सकते हैं या हम जो सब की वो करती हैं हमारे साथ कि हमें जिस तरह की guidelines देती हैं हमें उन्हीं हिसाब से चलना पड़ता है लेकिन दोस्तों की कुछ ऐसी भी platform है जहां पर आप खुद decide करते हैं कि आपको करना क्या होता है जैसा कि आप सामने देख रहे हैं YouTube का एक बहुत ही बहतरीन माद्या में जहां पर आप सेम decide करते हैं अपनी guideline पर decide करते हैं कि आपको करना क्या है यहां पर और बाकी जो TikTok है वहां पर आपको जो है सिर्फ dubbing के लिए बस lipsing करने होती है वहां पर आपको जो already audio मिलती थी सिर्फ lipsing करके आप अपनी creativity शो करते थे लेकिन यहां पर भी इस तरह का आप कर सकते हैं आप अगर आप lipsing करना चाहते हैं तो lipsing कर सकते हैं लेकिन दोस्तों मैं आपको एक बात कर deeply बताना चाहूंगा यहां पर कि कुछ चीजों का future थोड़ सा limited होता है कुछ जैसे कि आपने देखा होगा कोई जैसे DVD प्लियर जब आया था तो खुब चला था उससे पहले CD प्लियर आया था तो कुछ खुब चला था cassettes आयते हो काफी चलेते लेकिन एक समय बाद वो outdated होने लगते हैं तो कहीं न कहीं मैं आपको बाद बता हूँ कि हर आदमी कुछ नया देखना चाहता है अपने content के साथ मैं भी कुछ नया करता हूँ अपने videos में हर बार लेकिन जो basic आता है कि कहीं न कहीं उनको creativity चाहिए कुछ नया पन चाहिए जब DVD आउटडेटेड हूई तो आगई आपकी USB अब USB आउटडेटेट हो जा रही है क्योंकि आगया है आपका WiFi high speed internet connection क्योंकि आप कोई movie अगर किसी को देखनी है तो pen drive में लाक है और यह सब नहीं करता है वह सीधे WiFi से connect करता है अपने TV को अपने smartphone को और movies को देखता है लेकिन कहीं न कहीं बात आती है कि आप अपने आपको नहीं कर पाओगे या फिर आपके लिए कहीं न कहीं एक time waste type का ही हो जाएगा हो सकता है आपको publicity मिल जाए जो कि पैसे से भी ज्यादा बढ़कर होती है लेकिन कहीं न कहीं आपको दालोटी तो चलानी ही पड़ेगी और जिसके लिए शायद वो आपका काम नहीं आएगा तो वो आपको बहतर platform देते हैं किसे कहीं गुना जादा आप अपनी जरूरी नहीं आप 15 सेकंड की creativity को दिखाए आप एक मिनिट की creativity को भी दिखा सकते हैं अब दोस्तों जो बात मैं आपको मैंने शुरुबात में बताया था कि 15 सेकंड वर्सेस जो है अगर एक time limit हटा दी होंगे तो जैसे कोई dialogue चल रहा है और अचानाक 15 सेकंड बाट वो कट हो जाता है तो कहीं नहीं लगता है कि यह अधूरा अधूरा सा है तो यहां पर जो basic factor आता है वो यही आ जाता है कि आपको एक ऐसा platform देखना होगा जहां पर आपकी creativity उभर के आए यह नहीं कि सिर्फ आ काम करिए और पैसा चापिए क्योंकि basic सबका एक मतलब होता है अगर आपके अंदर creativity है तो आपको पैसा चापना है क्योंकि अगर आप पैसा नहीं बना रहे हो तो एक में एक दिन वो जो मेरे काफी सारे से साथी थे जिन्होंने क्रिक्टॉक बनाई लेकिन उनको थोड़ा एक ऐसा platform है या जो बहुत सारे ऐसे monetization के platform है जहां पर आप काम कर सकते हैं और पैसा भी बना सकते हैं अपने हुनर से सीधी सी बात सोचने वाली यह है कि अगर आपको किसी काम को करने के पैसे मिल रहे हो और किसी काम को करने के पैसे ना मिल रहे हो तो उसमें आप कौन से च आपके status को maintain रखता है आपकी वीडियो की quality कल को अगर मान लीजे मेरे पास पैसे ना दे YouTube मुझे के दिन नहीं दे तो क्या मैं यहाँ पर वीडियो बना के आपको ग्यान दूँ या मैं आपको नए नए अन्बॉक्सिंग्स लेकर रहा हूं या आपने वीडियो की quality पर काम कर तो शायद मेरे लिए बहुत मुश्किल होगा यह channel चराना लेकिन क्यों क्यों क्योंकि मुझे इसका पैसा मिलता है इसलिए मैं उसको चलाता हूं उसको run करता हूं quality अच्छी से अच्छी देने कोशिश करता हूं basic जो factor आता है वो यही आता है कि जैसी मेरी वीडियो जो कल है उससे बहतर मेरी वीडियो आज की हो हम सिर इस जो है बिहाफ पर काम करते हैं तो टिक्टॉकर से कहूंगा कि वो नराज ना हो बिल्कुल भी disappoint ना हो आपकी जो fanbase है वो एकदम बने हुए हैं बस किसी website की delete हो जाने से किसी चीज के खता हो जाने से हम यह नहीं कह सकते हैं क कि वो चीज हम आपके लिए नहीं रही तो आप और भी platform तलासी हैं लेकिन मैं आपसी यह कहूंगा यह नहीं कि आसमान से गिरे और खजूर में हटके वाला हाल हो कि आपने टिक्टॉक छोड़ा तो आप लाइक पर आगए और लाइक जब जाएगा तो फिर कहे पर आओगे इसलिए मैं आपको एक ऐसा स्टेबल मीडियम बता रहा हूँ यूट्यूब का क्रेज कभी नहीं जाएगा यह तो बात आप लिखके ले लो क्योंकि यूट्यूब एक ऐसा platform बन चुका है आज की तारिक में जैसे Facebook हो गया YouTube हो गया Twitter हो गया इनके क्रेज कभी नहीं जाएग मजबूत हो तो आज की वीडियो अगर आपको समझ में आई हो पसंद आई हो या कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं मुझे बता सकते हैं कि कैसे लगे आपको यह थौट्स मेरे और टिक टॉकर्स वालों से एक बार फिर से यही सला है कि प्लीज फेर से तोड़ा से सीरियस होके सोचिए कि टिक टॉक में कुछ नहीं रखाया थोड़ा सब whack अगर आना है तो मेंस में मजबर यहां को ACC यहां है वो कही नहीं है झाल झाल